Chennai के पानी से भरे घरों में बहता हुआ तेल भी चला आया। इस वीडियो के वायरल होने के कुछ देर बाद एनजीटी ने यह मामला लेने का फैसला किया है। विमको नगर में कैथरीन के घर में तेल की गंध भरी हुई है। माना जा रहा है कि इलाके में पसरे पेट्रोकेमिकल उद्योग से निकला ये बेकार तेल सोमवार को घर में चला आया। उनका बहुत सारा सामान बर्बाद हो गया। पूरे घर और गली में तेल प्रदूषण पहचाना जा सकता है।
The worst thing is
खाना नहीं है चलेगा, पानी भी नहीं है, कोई बात नहीं, लेकिन अब हम सब बीमार पड़ रहे हैं।
children are getting sick.
गणेशन जैसे कई लोगों को इस तेल मिले पानी में रहने की वजह से स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतें आ रही हैं।
எனக்கு யூரின் போகிற
मेरी त्वचा पर खराश आ रही है, यूरिनरी इन्फेक्शन भी हो गया है।
தண்ணிக்குள்ளே போனதுனால.
यहाँ अभी भी पर्यावरणीय नुकसान नजर आ रहा है। इन सबको बहा ले जाने वाली बकिंघम नहर में अब काफी तेल भरा हुआ है। एनडीटीवी ने पाया कि कुछ किलोमीटर आगे एन्नौर के मुहाने पर प्रदूषण का हाल और बदतर है। तेल की मोटी परत किनारों पर और नावों पर है। मछुआरे इसके नतीजों को लेकर परेशान हैं। अभी तक ये साफ नहीं है कि कितना तेल बहा है या इसका जिम्मेदार कौन है। प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड ने नमूने इकट्ठे किए हैं। पर्यावरणविद चिंतित है।
बहुत बड़ी मात्रा में तेल आ गया है, यानी ये पारिस्थितिकी के लिए लंबे समय का नुकसान है, जो अभी ही बीमार है और आईसीयू में है और ये बहुत बड़ी चोट है। क्या किया जाना है? नुकसान का अनुमान लगाना होगा और देखना होगा कि इसे कैसे रोका जा सकता है, पहले की स्थिति में लाया जा सकता है।
तूफान के बाद लगातार बारिश के बीच डूबे हुए घरों में रहने को मजबूर लोग अब पा रहे हैं कि पानी के साथ तेल भी चला आया है। इसका असर समंदर पर भी पड़ेगा, तो चुनौती तिहरी है, घरों को साफ करने की, सड़कों को साफ करने की और समंदर को भी साफ रखने की। Chennai से सैम डैनियल की रिपोर्ट, NDTV India.